नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों, हिंदी की इस ऑनलाइन कोर्स सीरीज़ में आज हम आपके लिए ला रखे हैं हिंदी का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक हिंदी साहित्य, जिसमें मैं आज आपको बताऊंगा छायावादी युग के कवियों की रचना और उनके बारे में जो भी कॉन्सेप्ट होंगे, जो भी एग्जाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट होंगे, वो सारी चीज़ें मैं उनके बारे में यहाँ पे बताने वाला हूँ। देखो, छायावादी युग के चार स्तंभ यानी सबसे प्रमुख जो चार कवि हैं जिनको छायावादी युग के चार स्तंभ माना जाता है, sumitranandan pant, Suryakant Tripathi nirala, jaishankar prasad और mahadevi verma। तो इन चारों की रचनाओं के बारे में और इनसे संबंधित जो अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं और अवार्ड यानी इनको जो पुरस्कार मिले हैं, वो सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, आपको वीडियो अच्छे से ध्यान से देखनी है। बहुत सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट आगे क्लियर करने वाला हूँ, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। हर एक चीज़ आपको नोट करनी है, जो भी आपको मैं बताऊँगा ये इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे sumitranandan pant जी की, क्योंकि ये भी एक छायावादी युग के कवि है और बहुत ही प्रमुख कवि हैं। इन्होंने बहुत सारी रचनाएं यहाँ पे कर रखी है और काफ़ी एग्जाम में इनके बारे में पूछा जाता है। तो इनका जन्म हुआ था 20 मई 1900 को और जन्म स्थान कौसानी, जो कि उत्तराखंड में है, कौसानी में इनका जन्म हुआ था। और इनकी मृत्यु हुई थी 28 दिसंबर 1977 को और मृत्यु कहाँ हुई थी? प्रयाग, इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में। तो ये तो इनके बारे में जानकारी थी। तो जन्म का आप इनका ध्यान रख सकते हो, कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है। और जन्म स्थान का है कौसानी, उत्तराखंड में। अब देखो यहाँ पे आप देख सकते हो sumitranandan pant छायावादी युग के कवि थे और sumitranandan pant छायावादी कवियों के चार स्तंभों में से एक है। अब देखो छायावादी कवियों के यहाँ पे चार स्तंभ माने जाते हैं। एक हो गया sumitranandan pant, दूसरा हो गया सूर्यकांत त्रिपाठी nirala, तीसरे हो गए jaishankar prasad और चौथी होगी mahadevi verma। तो इन चार कवियों को, ये चारों कवि कौन से युग के थे? छायावादी युग के। तो इनको माना जाता है छायावादी युग के चार स्तंभ। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको नोट करना है। तो इन्हीं चारों स्तंभों में से एक है आपके sumitranandan pant जी, जो कि छायावादी युग के कवि हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे sumitranandan pant जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं। तो इन्होंने काव्य लिखे हैं, काव्य संग्रह कर रखे हैं, उपन्यास भी लिखे हैं, महाकाव्य भी लिखे हैं। तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़, और यहाँ पे मतलब किसी भी टॉपिक से वो एग्जाम में देखो इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं कि कोई भी रचना दे दी, बताइए कि ये रचना किसने लिखी है, या उन्होंने दे दिया कोई भी रचना दे दी, वहाँ पे ये पूछ देते हैं कि ये उपन्यास है, महाकाव्य है या काव्य है या नाटक है, इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। तो sumitranandan pant जी की जो प्रमुख काव्य रचनाएं हैं वो होगी, एक तो हो गई चिदम्बरा, सबसे इंपॉर्टेंट है चिदम्बरा। देखो वो मैं आपको बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है वो आपको याद करनी ही करनी है। वैसे तो सभी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो जो चिदम्बरा है इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इसी चिदम्बरा रचना के कारण 1968 में इन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था। और ये पहले हिंदी भाषी कवि थे जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो किस चीज़ के लिए इनको सम्मानित किया गया था? चिदम्बरा के लिए। दूसरा यहाँ पे ग्रंथि है, पल्लव है, गुंजन है, वीणा, स्वर किरण, स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूली, उत्तरा, कला और बूढ़ा चांद। देखो कला और बूढ़ा चांद के लिए उनको 1960 में, यानी सुमित्रा नंदन पंत जी को 1960 में कला और बूढ़ा चांद रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो एक तो इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था चिदम्बरा के लिए, साहित्य अकादमी पुरस्कार किसके लिए मिला था? कला और बूढ़ा चांद के लिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये दोनों, आपको जरूर नोट करने हैं और जो मैं बता रहा हूँ आपको पुरस्कार वो भी आपको नोट करने हैं। उसके बाद हो गया युगपथ, युगांत, युगवाणी, ग्राम्य। तो देखो यहाँ पे जो युगांत, युगवाणी और ग्राम्य है ये आपकी प्रगतिवादी रचनाएं हैं। तो अगर एग्जाम में ये पूछा गया कि सुमित्रा नंदन पंत जी की प्रगतिवादी कौन सी है, ये प्रगतिवादी रचनाएं कौन कौन सी हैं, तो युगांत, युगवाणी और ग्राम्य, ये तीनों इनकी प्रगतिवादी रचनाएं हैं। तो ये तो इनके काव्य संग्रह था, काव्य रचनाएं थी जो मैंने आपको बता दिया, जिनमें एक तो चिदम्बरा आपको जरूर नोट करनी है, पल्लव भी काफ़ी बार पूछी जाती है, वीणा, गुंजन और युगपथ, युगांत, युगवाणी, ग्राम्य, ये तो खैर आपको नोट करनी है, और कला और बूढ़ा चांद। वैसे आप जितनी ज़्यादा याद कर सकते हो वो तो अति उत्तम है, क्योंकि एग्जाम में कभी भी कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ये तो हो गई काव्य रचनाएं। अब देखो काव्य नाटक कौन कौन से हैं, ज्योत्सना, रजत शिखर और शिल्पी, तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यह क्या है आपके नाटक है, यानी ये काव्य नाटक है। उसके बाद आता है उपन्यास। तो उपन्यास कौन सा है, एकमात्र उपन्यास लिखा है सुमित्रा नंदन पंत जी ने, वो है आपका हार। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये भी आपको नोट करना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सुमित्रा नंदन पंत जी का बताइए इनमें से कौन सा उपन्यास है। तो एग्जाम्पल में दे दिया उसने, मतलब ऑप्शन में दे दिया, हार दे दिया, शिल्पी दे दिया, युगपथ दे दिया और युगांत दे दिया। तो आपको क्या करना है, हार इनका एक उपन्यास है। उसके बाद जो महाकाव्य है इनका वो है दो महाकाव्य लिखे इन्होंने, एक है लोकायतन और एक है यहाँ पे सत्यकाम। तो जो ये लोकायतन है ये इन्होंने अपने पिता को समर्पित किया, जबकि सत्यकाम इन्होंने अपनी माता को समर्पित किया था। तो एग्जाम में ये भी बन सकता है कि अपने पिता को कौन सा महाकाव्य सुमित्रा नंदन पंत जी को समर्पित किया, तो लोकायतन, और माता को कौन किया, सत्यकाम। तो ये दोनों इनके महाकाव्य हैं। तो ये सारी रचनाएं काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, ये मैंने आपको बता दी कौन कौन सी रचनाएं हैं सुमित्रा नंदन पंत जी की। अब देखो यहाँ पे सुमित्रा नंदन पंत को कुछ प्रमुख पुरस्कार यहाँ पे पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था, क्योंकि इन्होंने काफ़ी बड़ा योगदान दिया हिंदी साहित्य में। तो 1960 में इनको सर्वप्रथम कला और बूढ़ा चांद के लिए, कला और जो बूढ़ा चांद रचना है इनकी, उसके लिए इनको 1960 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उसके बाद फिर 1961 में सुमित्रा नंदन पंत जी को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। हिंदी साहित्य में इनके योगदान को देखकर 1961 में इनको पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
उसके बाद फिर उन्नीस सौ अड़सठ में चिदम्बरा, चिदम्बरा जो इनके चिदम्बरा, ठीक है, चिदम्बरा नहीं चिदम्बरा के लिए, चिदम्बरा के लिए इनको फिर से क्या मिला, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था। और हिंदी साहित्य के या हिंदी भाषा के ये प्रथम कवि थे जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो उन्नीस सौ अड़सठ में चिदम्बरा के लिए इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उसके बाद बात करें आगे, एक और इनकी रचना थी यहाँ पे लोकायतन। लोकायतन जो ये महाकाव्य है, इस लोकायतन के लिए इनको सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये जितने भी इनको अवार्ड मिले ये सभी आपको नोट करने हैं। आगे बढ़ते हैं अब, ये तो हो गया यहाँ पे sumitranandan pant जी के बारे में। कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारी भी है, ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं sumitranandan pant जी के बारे में कि प्रति-, प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है। देखो जो छायावादी कवि होते हैं वो प्रकृति के बारे में, अ, क्या रचनाएं करते हैं, प्रकृति का कम, कंपेयर करते हैं किसी अन्य, अ, व्यक्तियों के साथ, वस्तुओं के साथ। तो इस प्रकार से मतलब ये होते हैं छायावादी कवि। तो यहाँ पे इनको प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है। तो प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है, sumitranandan pant जी को कहा जाता है। प्रकृति के चितेरे क्या कहा जाता है इनको, प्रकृति के चितेरे भी किसको कहा जाता है, तो वो कहा जाता है sumitranandan pant जी को। और sumitranandan pant जी के जो उपनाम है वो कौन कौन से हैं, गोसाई व रावणार्जुन। क्या है, रावणानुज। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये रावणारेनुज इनका एक उपनाम है और गोसाई भी इनका उपनाम है। साथ साथ इनको प्रकृति का चितेरे भी कहा जाता है और प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है। तो कई बार ये एग्जाम में आ चुके हैं क्वेश्चन और काफ़ी डीप में आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ। जहाँ से भी जिस टॉपिक से भी क्वेश्चन बनते हैं वो सारे मैं आपको यहाँ पे, अ, कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहता हूँ। तो ये तो sumitranandan pant जी के बारे में मैंने आपको पूरी डिटेल्स बता दी है। अब बढ़ते हैं यहाँ पे छायावादी युग के कवियों का जो दूसरा स्तंभ है वो है आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। मैंने आपको बताया ना चार स्तंभ हैं छायावादी कवियों के। तो सभी चारों स्तंभों के बारे में यानी सभी चारों कवियों की प्रमुख रचनाओं के बारे में और उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में मैं आज ही आपको इस वीडियो में पूरी डिटेल्स बताऊंगा। तो अब बढ़ते हैं यहाँ पे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ये भी एक छायावादी युग के कवि हैं और चार स्तंभों में से ये भी एक छायावादी के चार स्तंभों में से ये भी एक स्तंभ है। इनका जन्म हुआ था इक्कीस फरवरी उन्नीस अट्ठारह सौ छियानवे को और जन्म स्थान है मेदिनीपुर बंगाल और निधन इनका पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ को हुआ था। तो ये तो इनके बारे में थोड़ा इनके बारे में जानकारी थी। अब देखो प्रमुख रचनाएं, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन जो बनता है मैक्सिमम वो रचनाओं से ही बनता है कि बताइए कि कौन सी रचना किस कवि की है या कौन सी रचना उपन्यास है, महाकाव्य है या नाटक है। इस प्रकार से क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं।
तो इनके जो काव्य संग्रह है वो है आपकी जूही की कली, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ये आपको जरूर नोट करनी है। अनामिका कुकुरमुत्ता, ये भी आपको जरूर नोट करनी है, जरूर याद करना है इसको, बिल्कुल इंपॉर्टेंट लिख दो। परिमल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बेला, नए पत्ते, सातवां है गीतिका, आठवां है तोड़ती पत्थर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। नौवां है अर्चना, दसवां है आराधना, विधवा और भिक्षुक। विधवा में इन्होंने जो भारतीय नारियाँ थी, जो विधवा थी, उनके दर्द के बारे में या उनकी जो पीड़ा है उन उसका व्याख्यान कर रखा है इन्होंने इस काव्य संग्रह में। भिक्षुक हो गया। तो ये बारह यहाँ पे काव्य संग्रह हैं जो प्रमुख हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। वैसे बहुत सारी रचनाएं हैं, लेकिन सभी रचनाएं आपको याद नहीं करनी है, जो एग्जाम में अक्सर पूछी जाती है वही आपको याद करनी है। अब देखो ये तो काव्य संग्रह थे इनके। उपन्यास कौन कौन से इनके, देखो इसमें आपको समझाने की जरूरत कुछ नहीं, क्योंकि आपको ये तो खैर याद ही करनी पड़ेंगी। अब आप इसके लिए trick बनाओ या कुछ बनाओ, क्योंकि वैसे trick से तो मुझे लगता नहीं कि इतनी ज़्यादा याद हो पाएंगी, आप कंफ्यूज हो जाओगे। खैर पर आपको ये याद करनी ही करनी है, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। अब देखो उपन्यास कौन कौन से इनके, अप्सरा है, अलका है, प्रभावती है, निरुपमा है, च-, चमेली, ठीक है ये चमेली है, चमेली, और काले कारनामे काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी, चोटी की पकड़। तो ये सारे उपन्यास हैं इनके। एक बार दोबारा देख लो उपन्यास, अप्सरा, अलका, प्रभावती, निरुपमा, चमेली, काले कारनामे एंड चोटी की पकड़। तो ये यहाँ पे उपन्यास हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के। देखो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को सीधे निराला के नाम से भी जाना जाता है, तो कई बार आपको कंफ्यूज नहीं होना, सीधे एग्जाम में ये पूछ सकता है कि बताइए निम्न में से निराला की रचनाएं कौन सी है। तो निराला का मतलब है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अब देखो इन्होंने कुछ कहानियाँ भी लिखी है, तो कौन कौन सी कहानी है, लिली, लिली काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये लिली, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। चतुरी चमार, सुकुल की बेबी, सुकुल की बेबी, ठीक है, सुकुल की बीवी, ये भी एक इनकी कहानी है, सुकुल की बीवी। और दो घड़े, ये भी एक इनकी कहानी है। उसका पत्रिका, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतवाला, एक पत्रिका का इन्होंने प्रकाशन किया था, मतवाला पत्रिका। तो मतवाला पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था या इसके संपादक कौन थे या ये किसकी पत्रिका थी, तो ये थी आपकी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की पत्रिका थी आपकी मतवाला। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, ये भी आपको ज़रूर नोट करनी है। अब यहाँ पे देखो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को क्या कहा जाता है, छायावाद का महेश और महाप्राण व बसंत ऋतु का अग्रदूत कहा जाता है। तो ये तीनों चीज़ आपको नोट करनी है कि जो सूर्यकांत त्रिपाठी निरा-, निराला जी हैं, एक तो उनको छायावाद का महेश कहा जाता है, महाप्राण कहा जाता है और बसंत ऋतु का अग्रदूत कहा जाता है। एक और चीज़ मैं आपको सु-, इनके बारे में, सुमित्रा नंदन जी के बारे में बताना भूल गया, इनको कहा जाता है छायावाद का विष्णु। क्या कहा जाता है, छायावाद का विष्णु। उसके बाद जो यहाँ पे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है, इनको कहा जाता है महेश, शिव को कहते हैं ना महेश, महेश। और इनके बाद जो आएंगे jaishankar prasad, इनको कहा जाता है छायावाद युग का ब्रह्मा। तो ब्रह्मा हो गया jaishankar prasad, विष्णु हो गया sumitranandan pant और महेश हो गया सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो ये भी आपको ज़रूर नोट करने हैं।
तो ये आपको, ये आपने देख लिया छायावाद का महेश कहा जाता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को, महाप्राण भी कहा जाता है और बसंत ऋतु का अग्रदूत भी इनको कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, तीसरे जो प्रमुख कवि हैं छायावाद युग के और चार स्तंभों में से एक अन्य स्तंभ jaishankar prasad. देखो दो स्तंभों के बारे में आपको बता चुका हूँ, sumitranandan pant और निराला जी। तीसरे स्तंभ हैं jaishankar prasad छायावाद युग के। इनका जन्म हुआ था 30 जनवरी अट्ठारह सौ अट्ठानवे को। जन्म स्थान है वाराणसी उत्तर प्रदेश और मृत्यु कब हुई थी? 15 नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस को। अब देखो jaishankar prasad की कौन कौन सी प्रमुख रचनाएं हैं यहाँ पे, तो काव्य संग्रह है जो इनको, जो इनकी काव्य रचनाएं हैं, कविताएं, उर्वशी हो गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, वन मिलन, प्रेम राज्य, अयोध्या का उद्धार, प्रेम पथिक, झरना, लहर, महाराणा का महत्व। तो देखो इनकी अधिकांशतर जैसे अयोध्या से मिलती जुलती है। प्रेम राज्य, जब राम का वहाँ पे राज्य हुआ तो वहाँ पे प्रेम बढ़ा। वन मिलन, राम कहाँ गए थे? वन गए थे। प्रेम पथिक, झरना, लहर, महाराणा का महत्व। तो ये तो तीनों आपको रामायण याद करके याद रख सकते हैं इनको आप। राम, राम वन गए थे, प्रेम राज्य आया था राम के शासन में और अयोध्या का उद्धार हुआ था। तो ये तो आप राम के नाम से ध्यान रख सकते हैं। उर्वशी हो गया, प्रेम पथिक हो गया, झरना, लहर, महाराणा का महत्व, ये इनकी अन्य काव्य संग्रह हैं। अब एक इंपॉर्टेंट महाकाव्य है इनका jaishankar prasad जी का, वो है आपका कामायनी। तो कामायनी किसका महाकाव्य है? आपका jaishankar prasad जी का। देखो कुछ कहानियाँ भी लिखी हैं उन्होंने, इंद्रचाल, आकाशदीप, आंधी, छाया, सुनहरा सांप, पुरस्कार, प्रतिध्वनि, देवव्रत और गुंडा, ये इनकी प्रमुख कहानियाँ हैं। देखो इनको आपको कैसे करना है नोट। इंद्रचाल, इंद्र रहता है स्वर्ग में, इंद्र फिर क्या करता है, बारिश का मतलब बारिश करवाता है। ये बोलते हैं ना कि मतलब स्वर्ग का देवता इंद्र है और वही मतलब जो बारिश बुरिश होती है उन्हीं के हाथों में होती है, ये मान्यताएं हैं। तो आकाशदीप, आकाश में बिजली कड़कने लगती है तो आकाशदीप एक कहानी होगी। फिर आंधी उठती है बिजली कड़कने के बाद, फिर छाया होती है और फिर सुनहरा हो जाता है मौसम जब बारिश होती है, प्रतिध्वनि भी उत्पन्न होती है। तो बारिश से, इंद्र से आपको इस प्रकार से कुछ trick बनानी है कि ताकि आप इन कहानियों को याद कर सकें। तो आपको अपने हिसाब से, जिस हिसाब से आपको सरल पड़े, आपको उस हिसाब से यहाँ पे याद करने हैं। ये उपन्यास कौन कौन से इनके? कंकाल, तितली, इरावती। इरावती इनका भी अधूरा उपन्यास, ये पूरा नहीं हो पाया था, लेकिन जो कंकाल और तितली है ये पूरे पूरे उपन्यास हैं। बाकी इरावती ऐसा एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बताइए कि jaishankar prasad का कौन सा उपन्यास अभी अधूरा है, तो वो है आपका इरावती। उसके बाद जो नाटक है इनके वो कौन कौन से हैं? कामना, अजात शत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, दोनों आप याद कर सकते हैं, एक ही उससे गुप्त हो गया, स्कंदगुप्त और चंद्रगुप्त। ध्रुव स्वामिनी, प्रायश्चित, विशाख और कल्याणी और परिणय। तो ये इनके क्या हैं आपके प्रमुख नाटक हैं।
और छठा यहाँ पे एकांकी। देखो एकांकी किसे कहते हैं, जिस, जिसका मतलब किसी घटना या विषय का एक अंक जब प्रस्तुत करना होता है तो उसको कहते हैं एकांकी। और हिंदी साहित्य में जो पहली एकांकी है वो jaishankar prasad द्वारा ही रचित है, जिसका नाम क्या है, एक घूंट। तो ये हिंदी साहित्य की पहली एकांकी है और वो किसने रची है, jaishankar prasad ने। तो उस एकांकी का नाम क्या है, एक घूंट। और एकांकी का मतलब मैं आपको बता चुका हूँ, किसी घटना या विषय का जिसमें क्या हो, सिर्फ एक अंक प्रस्तुत करना हो। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये हिंदी साहित्य की प्रथम एकांकी है। अब जयशंकर के बारे में आपको, jaishankar prasad के बारे में आपको क्या नोट करना है, एक तो इनको छायावाद का प्रवर्तक माना जाता है। छायावाद का प्रवर्तक किस कवि को माना जाता है, तो jaishankar prasad को माना जाता है। और छायावाद का ब्रह्मा, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ब्रह्मा माना जाता है jaishankar prasad को, विष्णु माना जाता है sumitranandan pant जी को, और महेश माना जाता है निराला जी को। तो ये इनके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको जरूर नोट करना है, ये दो पॉइंट, छायावाद का प्रवर्तक और छायावाद का ब्रह्मा। आगे बढ़ते हैं, चौथा स्तंभ कौन है छायावाद के युग का, वो है mahadevi verma जी। mahadevi verma जो कि छायावाद युग की एक कवयित्री हैं और ये छायावाद युग के कवियों का मतलब जो चार स्तंभ हैं उनमें से ये भी एक हैं। इनका जन्म हुआ था 26 मार्च 1907 को और कहाँ हुआ था जन्म, फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में, और निधन इनका हुआ था 11 सितंबर 1987 को। अब देखो इनके द्वारा जो प्रमुख रचित रचनाएं हैं, इन्होंने बहुत सारी रचनाओं का यहाँ पे मतलब बहुत सारी इन्होंने रचनाएं कर रखी हैं यहाँ पे। तो इनकी जो काव्य रचनाएं हैं वो है नीरजा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दीपशिखा, अग्निरेखा, रश्मि, प्रथम आयाम, दीप गीत, संध्या गीत, परिक्रमा, आत्मिक और यामा। तो ये इनकी आपकी प्रमुख रचनाएं हैं mahadevi verma जी की। आपको बता दूं जो ये यामा है, यामा एक काव्य संग्रह है और इसी के लिए उनको उन्नीस सौ बयासी में, 1982 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था mahadevi verma जी को यामा काव्य संग्रह के लिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये आपको जरूर नोट करना है। उसके बाद निबंध देखो इनके, श्रृंखला की कड़ियाँ, चिंतन के क्षण, युद्ध और नारी, नारीत्व का अभिशाप, संधिनी, साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध। तो ये सारे इनके निबंध हैं। एक बार दोबारा आप देख लो निबंध, और देखो एक बार आप वीडियो देखोगे उसके बाद आपको कुछ कुछ, अ, जो रचनाएं हैं वो हमेशा पढ़नी है और फिर ऐसे में आपको ध्यान रहेगा, क्योंकि एक ही बार इतनी सारी याद करना मुश्किल है। और मैंने आपको तैयार करके दे दिए हैं नोट्स, और आपको नोट्स बनाने हैं और धीरे धीरे ये याद करना है। ऐसा नहीं कि मतलब एक ही दिन आप सोच रहे हो कि आपको एक ही दिन में ये याद करने हैं।
उसके बाद देखो रेखा चित्र, देखो ये रेखा चित्र और संस्मरण ये गद्य की एक विद्या है। जैसे मतलब गद्य जैसे नाटक होता है और, और क्या होता है आपका उपन्यास हो गया, तो उसी प्रकार होते हैं रेखा चित्र और संस्मरण। अब देखो पहले ये समझो कि रेखा चित्र और संस्मरण होता क्या है। तो रेखा चित्र तो काल्पनिक भी हो सकता है, वास्तविक भी हो सकता है। रेखा जैसे हमने, और वो क्या होता है भूतकाल या भविष्य भी हो सकता है। मतलब हम किसी के भविष्य के बारे में सोच रहे हैं, उसका भविष्य ऐसा होगा और उसको हमने लिख दिया, वो एक क्या बन गया, गद्य बन गया, तो वो हुआ रेखा चित्र। लेकिन जो संस्मरण है ये किसी की एक्चुअल कहानी होती है, किसी की जीवन पर आधारित होती है, किसी के बारे में हम सोच कर लिखते हैं कि मतलब हमारे जीवन में जैसे कोई व्यक्ति आ गया, हमें उसके बारे में कुछ जब जितना वो हमारे जीवन में रहा हमने उसके बारे में वो सारी चीज़ें लिखी, तो इसको कहते हैं संस्मरण। और ये संस्मरण क्या होता है, भूतकाल होता है, भूतकाल की जो घटना होती है। क्योंकि किसी के भविष्य के बारे में पहले आप जान नहीं सकते, क्योंकि मैंने बोला ना ये एक वास्तविक घटना होती है, जबकि ये एक जो रेखा चित्र होता है ये वास्तविक या काल्पनिक घटना हो सकती है। तो रेखा चित्र में कौन-कौन से रचनाएं हैं महादेवी वर्मा जी की, अतीत के चित्र और स्मृति की रेखाएं। तो जो स्मृति की रेखाएं इसी में आता है एक प्रमुख इनकी वो है आपकी यहाँ पे रेखा चित्र, संस्मरण रेखा चित्र है भक्तिन। भक्तिन क्या है, एक संस्मरण रेखा चित्र है। अब ये वैसे तो स्मृति की रेखाएं रेखा चित्र हैं, लेकिन आप ये सोच रहे हो कि भक्तिन क्यों यहाँ पे स्मृति की, जो भक्तिन है यहाँ पे स्मृति की रेखाओं का ही एक अंकन है, वो यहाँ पे रेखा चित्र और संस्मरण क्यों है, तो इसको मैं अभी आपको समझाऊंगा, थोड़ा वेट कीजिए। तो रेखा चित्र में कौन कौन से आगे, अतीत के चलचित्र और स्मृति की रेखाएं। और संस्मरण में कौन कौन से आगे, पथ के साथी, मेरा परिवार, स्मृति चित्र और संस्मरण। तो ये रचनाएं किस में आती है, संस्मरण के अंतर्गत आती है। अब देखो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए महादेवी वर्मा जी के निम्न रचनाओं में से कौन सी एक रचना रेखा चित्र है, तो अतीत के चलचित्र और स्मृति की रेखाएं पे आपको करना है। अगर संस्मरण का पूछा गया तो पथ के साथी, मेरा परिवार और स्मृति चित्र। तो इन दोनों के बारे में आपको बता चुका हूँ, ये काल्पनिक और वास्तविक भी हो सकती है, लेकिन ये वास्तविक होती है। जैसे भक्तिन है, अब देखो भक्तिन को रेखा चित्र भी कहा गया है और संस्मरण भी कहा गया है। आपने भक्तिन कहानी पढ़ी होगी, शायद ट्वेल्थ में है वो। तो उसमें क्या होता है, उसके जीवन के बारे में लिखती है महादेवी वर्मा जी, वो उसकी क्या होती है, जो उसके उनके घर में काम करती हैं और उनका नाम वो भक्तिन रखती है। वो एक्चुअली उसका नाम लक्ष्मी रहता है, लेकिन वो अपना नाम छुपाती है किसी कारण से, उसका नाम भक्तिन रखा जाता है, महादेवी वर्मा भक्तिन उसको कहती है। अब देखो जो भक्तिन होती है तो महादेवी वर्मा ने उसके बारे में लिखा, उसके चरित्र के बारे में। तो ये तो हो गया संस्मरण, मतलब उसके चरित्र के बारे में, किसी महान आदमी के चरित्र के बारे में जो हमें याद है वो हमने लिख दिया, इसको कहते हैं संस्मरण। लेकिन महादेवी वर्मा ने उसके चित्र के बारे में, यानी उसमें शुरुआत जब आप कहानी पढ़ोगे उसमें लिखा है कि उसकी छोटी नाक है, छोटा कद है, तो वो उसका एक रेखांतरित क्या कर रहा है, मतलब रेखांकित कर रही हैं महादेवी वर्मा जी उसको, क्योंकि कोई भी चित्रकार, मतलब अगर हम किसी को बोल दें कि उसका मुख छोटा है, शरीर छोटा है, तो कोई भी चित्रकार उसका क्या कर सकता है, चित्र बना सकता है। तो इसको कहते हैं रेखा चित्र, इस प्रकार की रचनाओं को। तो ये हो गया आपका। इसीलिए जो भक्तिन है उसमें रेखा चित्र और संस्मरण है। भक्तिन एक संस्मरणात्मक रेखा चित्र है, ये आपको नोट करना है, एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। जो स्मृति की रेखाओं में संकलित है। भक्तिन का नाम लक्ष्मी था। देखो जो ये भक्तिन है ना, ये किस में संकलित है, जो स्मृति की रेखाएं हैं, ये वाली जो इनकी रचना है, इसी में आता है भक्तिन। और भक्तिन क्या है, एक संस्मरणात्मक रेखा चित्र है। ये आपको नोट करना है, मैंने आपको समझा दिया है। अब कुछ अन्य चीज़ें आपको इनके बारे में नोट करनी है ज़रूर। तो 1934 में नीरजा के लिए सेक्सरिया पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। जो इनकी रचना है नीरजा, उसके लिए इनको 1934 में सेक्सरिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1956 में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। 1982 में यामा काव्य संग्रह के लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और 1988 में इनको पद्म विभूषण, पद्म विभूषण इनको मरणोपरांत मिला था, क्योंकि उन्नीस सौ सत्तासी में इनकी मृत्यु हो गई थी और उन्नीस सौ अट्ठासी में इनको पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब देखो यहाँ पे महादेवी वर्मा जी को आधुनिक साहित्य की मीरा भी कहा जाता है। तो आधुनिक साहित्य की मीरा किसे कहा जाता है? महादेवी वर्मा जी को कहा जाता है। और निराला ने, जो कि छायावादी युग के एक स्तंभ है, उन्होंने महादेवी वर्मा को हिंदी की विशाल मंदिर की सरस्वती कहा है। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हिंदी की विशाल मंदिर की सरस्वती महादेवी वर्मा को किसने कहा, तो वो कहा है आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने। तो दोस्तों ये हो गया यहाँ पे कंप्लीट। मैंने आपको यहाँ पे जो छायावादी युग के चार सबसे महत्वपूर्ण कवि हैं, जिनको छायावादी युग के चार स्तंभ माना जाता है, उनके बारे में मैंने आपको पूरी डिटेल्स और उनकी रचनाओं के बारे में सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बता दी हैं। और काफ़ी इंपॉर्टेंट थे ये वाले वीडियो आज एग्जाम की दृष्टि से। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो कैसी लगी वीडियो के बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।